प्यारे बच्चों, आज हम ऑप्टिक्स का एक महत्वपूर्ण आर्टिकल लेने जा रहे हैं, refraction of light. आज का वीडियो आईआईटी, नीट एवं एनटीएससी एग्जाम्स के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज हम बात करेंगे refraction of light. तो चलिए देखते हैं refraction होता क्या है। पहले मैं बताता हूं कि इसकी वजह से होता क्या है, जिसको हम वीडियो के एंड में आपको एक्सप्लेन करेंगे, आपको बताएंगे कि पानी का टैंक आपने कभी देखा होगा, वो हमें कम गहरा दिखाई देता है, उसकी डेप्थ जो अपीयरेंट डेप्थ होती है वो हमें कम दिखाई देती है, अपीयर होती है। ठीक ऐसे ही आपने देखा होगा कि भी जब पेन या कोई रोड किसी ग्लास में, पानी से भरे हुए ग्लास में देखते हैं तो वो मुड़ी हुई या टूटी हुई नजर आती है। इसी तरीके से ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स हैं या सनसेट और सनराइज के टाइम पर भी इस refraction का इफेक्ट होता है। और ये तमाम तरह की चीज़ें आज हम यहाँ स्टडी करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं refraction of light. देखिए, इसके लिए आपको ये चीज़ देखना, ये पढ़ना ज़रूरी कि ऊपर रेयर मीडियम है, नीचे डेंसर मीडियम। जैसे ऊपर वैक्यूम या हवा है और नीचे पानी या पानी है, तो ये कैसा मीडियम हो गया? Rare medium. रेयर मीडियम का मतलब होता है कि जिसमें एट जो मॉलिक्यूल्स वगैरह होते हैं वो दूर दूर होते हैं, और ये डेंसर मीडियम है। डेंसर मीडियम मीन्स डेंस, जहां एटम्स और मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के काफी क्लोज होते हैं, नजदीक होते हैं। अब देखिए, जब कोई लाइट रे किसी पॉइंट पर आती है और वो फिर मीडियम बदल लेती है तो उसका पाथ भी बदल जाता है। आप देख सकते हैं इस फिनोमिना को, इस प्रोसेस को हम refraction of light कहते हैं। तो क्या डेफिनेशन हुई हमारी refraction of light की? The process by which the light ray changes its path in going from one medium to another medium, यानी is called refraction of light. यानी the phenomena by which the light ray changes its path in going from one medium to another medium Another medium is called refraction of light. It is due to the change in the velocity of the light ray. आप इसको इस तरह से कह सकते हैं, जैसे मान लो आप ओपन सड़क से किसी मार्केट में एंटर करते हैं तो आपकी गति में परिवर्तन हो जाता है, क्योंकि वहां पर लोगों की भीड़ है, वो नज़दीक नज़दीक है, इसलिए आपकी जो गति है, आपकी जो वेलोसिटी है, स्पीड है, वो डिक्रीज हो जाती है। इसको आप यहां पर भी कह सकते हैं कि the refraction is due to the change in velocity in going from one medium to the another medium. When the light ray enter from rare to denser medium, its velocity decreases, and when it enter from denser to rare medium, its velocity increases. आप इसको इस तरह से कह सकते हैं, ये देखिए v is equal to mu lambda. ये पॉइंट आप देख सकते हैं कि velocity changes because wavelength changes. Frequency, this is the frequency and frequency remains constant. Frequency change नहीं होती मीडियम बदलने से, बट वेवलेंथ चेंज होती है। When light goes from rare to denser, then its wavelength decreases and due to which the velocity decreases. And when light ray goes from denser to rare medium, the velocity increases because wavelength increases. एक पॉइंट तो ये है बेटे। दूसरा पॉइंट आप देखेंगे कि when light ray goes from rare to denser medium, it bends towards the normal. ये जो नॉर्मल आप देख रहे हैं उसकी तरफ ये बेंड, इसको जाना तो ऐसे था लेकिन ये नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाती है, नॉर्मल की तरफ झुक जाती है। इसको इस तरीके से आप ले सकते हैं। और अगर यही लाइट रे डेंसर से रेयर मीडियम में जाती है, जैसे सपोज कीजिए नीचे डेंसर मीडियम है, ये नॉर्मल है, इस मीडियम से जाएगी तो ये नॉर्मल की तरफ झुक जाती है। ये देखिए ये बेंड हो जाती है नॉर्मल की, ये नॉर्मल है हमारा। अब आप कह सकते हैं कि when light ray goes from rare to denser medium, it bends towards the normal, and when it goes from denser to rare medium, it bends towards the normal. प्यारे बच्चों, अब इसके आधार पर हम एक डेफिनेशन यहां पढ़ना चाहेंगे कि Refractive index क्या होता है। इंडेक्स देखिए, लाइट की वेलोसिटी रेयर मीडियम में मान लेते हैं C है और ये वैक्यूम है, या और ये जो नीचे है यहां पर वेलोसिटी डिक्रीज होकर के कितनी हो गई है v। The refractive index of one medium with respect to the another medium is defined as the ratio of velocity of light in vacuum, vacuum से हम रेफरेंस लेके चलते हैं, and the velocity of light in denser medium, यानी C by V. This is the absolute refractive index. क्या डेफिनेशन हुई? It is defined as the ratio of the velocity of light in vacuum and the velocity of light in given medium. It is, it is just a number. And, uh, आप कह सकते हैं कि इसकी जो न्यूमेरिकल वैल्यू होती है वो एक या एक से ज़्यादा ही होती है फ्री स्पेस के लिए। For free space the refractive index is 1, क्योंकि वैक्यूम से आई और वैक्यूम में ही गई है तो सी बाई सी 1 होगी। किसी भी दूसरे मीडियम में वेलोसिटी डिक्रीज हो जाती है, वेलोसिटी ऑफ, तो वी की वैल्यू कम हो जाएगी, तो Refractive index की जो वैल्यू होगी वो ग्रेटर देन 1 होगी। जैसे जैसे Refractive index बढ़ता चला जाएगा वेलोसिटी घटती चली जाएगी और जो है मीडियम और ज़्यादा डेंसर होता चला जाएगा। प्यारे बच्चों, इसका मतलब ये याद रखें कि जब Refractive index जितना ज़्यादा होगा वो उतना ही ज़्यादा डेंसर मीडियम होगा। अब इनको यूज करके हम देखेंगे कि what are the laws of refraction. There are two main laws of refraction. पहला पॉइंट देखिए, ये जो लाइट रे आप देख रहे हैं, इस लाइट रे को हम कहते हैं इंसिडेंट रे, और ये जो लाइट जा रही है इसको हम कहते हैं रिफ्रैक्टेड रे। और इन, ये जो चीज बीच में आप देख रहे हो, जो मैं डॉटेड लाइन से दिखा रहे हैं, इसे हम कहते हैं नॉर्मल। और ये इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ जो एंगल बना रही है, this is called angle of incidence. इसे क्या कहते हैं? Angle of incidence. And the refracted ray जो नॉर्मल के साथ एंगल बना रही है उसे हम कहते हैं एंगल ऑफ Refraction. अब देखिए, ये इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल, ये हमेशा एक ही प्लेन में रहते हैं। यही है हमारा पहला laws of refraction. यानी क्या कह रहा हूं, the incident ray, incident ray, refracted ray and normal lies in same plane.
देखिए बेटे ये हो गया पहला laws of refraction. दूसरा देखिए, अगर हम इस एंगल ऑफ इंसिडेंस का साइन ले लें और एंगल ऑफ refraction का भी साइन ले लें तो इन दोनों का जो रेशियो होता है वो कहता है कि एक सेट ऑफ मीडियम के लिए हमेशा कांस्टेंट रहता है। यानी और आप ये कह सकते हैं कि the ratio of ratio of sine of angle of incidence, angle of incidence and sine of angle of refraction always remain constant for a set of medium. And this constant is called, यानी कि मैं इस तरह से कह रहा हूं कि sin I by sin R, it, ये जो रेशियो है ये हमेशा कांस्टेंट रहता है and this constant is equal to the refractive index of the medium in which the light ray going, जिस मीडियम में जा रही है उसका refractive index with respect to उसके जिसमें से लाइट रे आ रही है। इस तरह से ये रेयर मीडियम है तो इसको हमने आर से लिख दिया, और ये, ये इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं refractive index of denser medium divided by refractive index of rare medium, या फिर आप इस तरह से भी ले सकते हैं। और ये महत्वपूर्ण सेकंड laws of refraction है और इसी लॉ को हम कहते हैं Snell's law, यानी कि this second law it is called, it is called Snell's law, जो ऑप्टिक्स में, ray optics में बहुत महत्वपूर्ण, बहुत बार यूज होता है। इसी लॉ को हम आगे चल के पढ़ाई करेंगे। तो ये है, ये थे हमारे laws of refraction. और प्यारे बच्चों चलिए देखते हैं refraction थ्रू ग्लास स्लैब कैसे होता है, और इसी में हम कई क्वेश्चंस के जवाब आपको मिलेंगे, जैसे principle of reversibility, lateral shift क्या होती है। चलिए देखते हैं। हम एक ग्लास स्लैब कंसीडर कर रहे हैं। Consider a glass slab of thickness T, T thickness की ये ग्लास स्लैब है, और ये देखिए This is the incident ray and it is the normal. ये नॉर्मल है और ये है एंगल ऑफ इंसिडेंस। इस पॉइंट के ऊपर जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो ये है। और बिकॉज द लाइट रे, अब ग्लास स्लैब जो है ये डेंसर मीडियम है और ये रेयर मीडियम है, और जब लाइट रे रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जाती है तो मैंने बताया था it bends towards the normal. तो फिर हम इसको इस तरीके से करेंगे, ये नॉर्मल की तरफ बेंड होगी और इसे हम कहेंगे एंगल ऑफ refraction. इस पॉइंट पर जाकर के एक बार फिर से refraction होगा, आप देख रहे हैं, क्योंकि अब light ray denser medium to rare medium जा रही है तो it will bend away from the normal. इस पॉइंट को हम बी पॉइंट कह देते हैं and the light ray goes away from the normal like this. और ये जो एंगल है इसको हम आई टू कह देते हैं और इसको हम are to कह देते हैं। प्यारे बच्चों, अब आप देखिए यहां पर, ये अगर ये ग्लास स्लैब यहां पर नहीं होती और इस ग्लास स्लैब का जो Refractive index है वो म्यू है with respect to the vacuum और air you can say, and अगर ये ग्लास स्लैब यहां नहीं होती तो ये कहां जाती, इस रास्ते से चली जाती। दिस इज दी ग्लास स्लैब की वजह से लाइट रे इधर से जा रही है। अब पॉइंट ये है कि अगर मैं यहां पर कितनी बार लाइट रे का refraction हुआ, एक बार ए पर हुआ है from rare to air to glass slab, दोबारा जो है यहां फिर से refraction हुआ है from glass slab to air, air rare medium है, ग्लास स्लैब डेंसर मीडियम है। अब यहां पर देखिए, अगर मैं यहां पर एक मिरर लगा करके इस लाइट रे का पाथ बदल दूं तो लाइट रे उसी रास्ते से वापस चली जाती है। इस प्रिंसिपल को हम प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी कहते हैं। यानी कि मैं जो बात यहां कहने जा रहा हूं, प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी, देखिए क्या है। आप इसको इस तरह से कह सकते हैं, वह ये मिरर है, when the path of the light ray after a number of reflection and refraction, यहां, यहां तो refraction हो रहा है, अगर रिफ्लेक्शन भी बीच में हो रहे हों तो भी, और फिर उसके पाथ को जस्ट बदल दिया जाए, रिवर्स कर दिया जाए, उल्टा कर दिया जाए, तो लाइट रे अपने उसी ओरिजिनल पाथ से वापस चली जाती है, ढूंढ लेती है उसी रास्ते को जिस रास्ते से वो आई थी। इसे ही कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी। यानी when the path of the light ray Reverse. After a number of reflection and refraction, the light ray retrace its original path and it is called principle of reversibility. अब यहां पर मैथमेटिकली हम लोग इस कंसेप्ट को देखना चाहते हैं। हम laws of refraction जो अभी अभी हमने पढ़े हैं उनको यहां अप्लाई कर रहे हैं। अब देखिए इस पॉइंट पर refraction हो रहा है, यानी कि according to laws of refraction at point A, A point पर refraction हो रहा है। यहां पर देखिए क्या लिखेंगे हम, sine I one divided by sine R one, ये किसके बराबर है, it is the refractive index of glass. किसके विद रेस्पेक्ट, मैंने कहा था जिस लाइट रे जिस मीडियम में जा रही है उसका refraction, विद रेस्पेक्ट टू उसके जिसमें से जा रही है यानी कि एयर। यहां पर फिर से refraction हो रहा है तो यहां पर भी हम अपना laws of refraction लगाते हैं। मान लो लाइट रे इधर से ही आ रही है तो क्या लिखेंगे, एट पॉइंट बी। आप अपने साथ साथ नोट्स इसमें बनाते जाइए, लिखते जाइए, बहुत बढ़िया होता है। और फिर भी अगर आपको Hand Written Notes चाहिए तो उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगा, आप उसकी सहायता से जो है इन नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं at point B, B point के ऊपर भी आप laws of refraction लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, यहां पर देख सकते हैं साइन आई, यहां से देखिए मान लो हम इधर से ही लाइट आ रही है तो एयर में गई है तो ये refractive index का एयर का होगा, तो फिर यहां पर इंसिडेंस एंगल हमारा हो जाएगा R two divide by sine I two and it will be equal to refractive index of air with respect to glass, यानी कि जिसमें जा रही है उसका refractive index यहां पर लिख रहे हैं, जिसमें से जा रही है उसका हम ऊपर लिखते हैं। इन दोनों इक्वेशंस को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, equation one multiply by equation two gives, यानी मैं ये कहना चाह रहा हूं equation one multiply by equation two gives, वो देखिए क्या होता है, हम लिख लेते हैं। यानी कि आप इसको इस तरह लिखेंगे sine I one divided by sine R one and multiply by sine R two divided by sine I two. दोनों तरफ लेफ्ट साइड को लेफ्ट से मल्टीप्लाई कर दिया है तो फिर राइट साइड को राइट साइड वाली जो टर्म्स है उनको भी हम मल्टीप्लाई कर देते हैं इस तरीके से, refractive index of air with respect to the glass. अब यहां पर इस इक्वेशन में आप देखिएगा यहां से दो पॉइंट देखिए, ये लाइन और ये लाइन दोनों पैरेलल हैं और ये इनको इंटरसेक्ट कर रही है, तो हम कहेंगे R one is equal to angle R two, ये दोनों बराबर है ना, ये आर वन आर टू। क्यों? क्योंकि ये अल्टरनेट एंगल्स हैं। जब दो पैरेलल लाइंस को एक लाइन इंटरसेक्ट करती है तो ये दोनों एंगल बराबर हो गए। और दूसरी बात एक और देखिए, ये तो अल्टरनेट एंगल है और ये दोनों लाइट रे का और ये इंटरसेक्ट कर ये पैरेलल है, तो I one और आई टू ये भी बराबर है, I one is equal to I two, ये कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं तो ये दोनों बराबर हैं। जब R one is equal to R two है तो ये बराबर हो गया और साइन I one I to बराबर है तो ये भी बराबर हो गया, तो फिर इन दोनों का प्रोडक्ट किसके बराबर आ गया, वन के बराबर आ गया, टू वन। ये चीज आप देखिए यहां पर ये वन के बराबर है। इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, refractive index of glass with respect to air is equal to the reciprocal of refractive index of air with respect to the glass. प्यारे बच्चों आप देख रहे हैं यही है mathematical form of principle of reversibility. यानी आपने क्या देखा कि refractive index of one medium, glass को हम with respect to the another medium is equal to the reciprocal of refractive index of second medium with respect to the first medium. यानी कि मैं कहना चाह रहा हूं कि जैसे हमें पता हो कि भाई ग्लास का Refractive index एयर के विद रिस्पेक्ट के कितना होता है, ग्लास का Refractive index आप यहां इसको इस तरीके से कह सकते हैं, विद रिस्पेक्ट टू एयर मान लो कितना है, फोर बाई थ्री है, तो फिर एयर का ग्लास के विद रिस्पेक्ट कितना होगा, refractive index of air with respect to glass कितना हो जाएगा, थ्री बाई फोर, यानी इसका रेसिप्रोकल। और यही तो है प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी, यानी कि अगर एक मीडियम का Refractive index हमें दूसरे के विद रिस्पेक्ट पता हो तो फिर हम दूसरे का Refractive index पहले के हिसाब से निकाल सकते हैं। काफ़ी बार ये क्वेश्चन हमसे, एक नई टर्म भी आपको यहाँ इस, यहीं से समझ में आ जाएगी कि ये लाइट रे ऐसे जा रही थी, ये है इसकी डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंस, लेकिन अगर ये ग्लास स्लैब यहां नहीं होती तो इसको ऐसे जाना था, लेकिन इस ग्लास स्लैब में Refraction की वजह से इसने ये थोड़ी सी डिस्प्लेस हो गई है लेटरली। ये, ये वाली मैं जो पॉइंट कह रहा हूं इतनी ये रिप्लेस हो गई है, इसको हम बी, ये जो बीसी आप देख रहे हो यही है लेटरल डिस्प्लेसमेंट। चलिए अब हम इसी का एक्सप्रेशन यहां निकाल लेते हैं। लेटरल डिस्प्लेसमेंट कैसे लिखेंगे, डिस्प्लेसमेंट।
देखिए आपको यहां स्पष्ट तौर पे दिखाई दे रहा है the change in the path या change in the position of the light ray due to the refraction in glass slab from the direction of incidence is called lateral displacement. यानी कि आप इसको इस तरीके से कहेंगे, the change in position of light ray from the direction of direction of incidence due to, किसकी वजह से हो रहा है? Due to refraction in glass slab, due to refraction in glass slab slab is called lateral displacement. It is denoted by L. In figure अगर आप देखें, ये जो BC है, it is the lateral displacement, is the lateral displacement. प्यारे बच्चों, अब हम ये देखते हैं कि ये लेटरल डिस्प्लेसमेंट जो है ये किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड है, यानी कि इसका एक्सप्रेशन क्या है, वही आप देखिए। इसी फिगर को एक बार ध्यान से देखिए कि ये I1 है तो ये पूरा कंप्लीट जो एंगल है वो I1 ही होगा, तो ये एंगल कितना बच जाएगा, इट इज इक्वल टू ये एंगल जो आप देख रहे हैं ये हो जाएगा I1 minus R1, क्योंकि देखिए वर्टिकली अपोजिट एंगल है ना, ये तो पूरा एंगल बराबर है, ये R1 है तो ये कितना बच गया I1 minus R1। तो अब आपके पास एक ट्रायंगल नजर आ रही है कि कौन सी ट्रायंगल, ए बी C। हमें क्या निकालना है, लेटरल डिस्प्लेसमेंट का एक्सप्रेशन, फार्मूला हमें ड्राइव करना है। तो हम कैसे करेंगे, इन ट्रायंगल, अगर आपसे खाली लेटरल डिस्प्लेसमेंट पूछते हैं तो पूरा डायग्राम बनाएं, इन सब के बारे में बताएं और उसके बाद लेटरल डिस्प्लेसमेंट की स्टेटमेंट दें और फिर एक्सप्रेशन को ड्राइव करें। तो चलिए देखते हैं, in triangle A B C what is the value of sine I one minus R one. Sine theta की वैल्यू क्या होती है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, यानी कि B C divided by A B, ऐसे ही तो लिखेंगे। बट BC क्या है ये हम पहले ही बता चुके हैं, यही है लेटरल डिस्प्लेसमेंट। यानी कि आप इसको इस तरीके से लिखेंगे, BC का मतलब L और A B sine I one minus R one.
ये देखिए, अब आपने इस तरह से इसको लिख दिया है। ए बी की वैल्यू ये है, इसको हम in triangle A D B यहां से निकाल सकते हैं। इसको इक्वेशन दे देते हैं पहले और फिर देखिए in triangle A D B, A D B what is the value of cos R one. ये इस ट्राइंगल ए डी बी में कोस आर वन की वैल्यू क्या होगी, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, और बेस कितना है ए डी, ये देखिए A D, A D divided by A B. प्यारे बच्चों आप जानते हैं ए डी क्या है, ये तो थिकनेस है, thickness of the glass slab. हम इसको इस तरीके से लिखेंगे कि ए बी को हमें वैल्यू चाहिए थी इसमें रखने के लिए, तो हम क्या कहेंगे A B equal to T by cos R one. T क्या है, ए डी के स्थान पर हमने टी लिख दिया है। Now put this value of A B in this equation, तो हमारे पास आ जाएगा L is equal to T by cos R. देखिए जो चीज है वो हम लिख रहे हैं ए बी के स्थान पर हम लिख रहे हैं T by cos R one, और साथ में ये जो है ये तो लिख ही देंगे sine I one minus R one. तो प्यारे बच्चों ये जो इक्वेशन है, this equation gives the expression of lateral displacement. और यहां से आपको स्पष्ट पता चल रहा है कि lateral displacement depends on the thickness of the glass slab. As this thickness increases the lateral displacement also increases. दूसरा ये I one पर भी डिपेंड करता है, जैसे जैसे एंगल ऑफ इंसिडेंस को आप बढ़ाएंगे वैसे वैसे लेटरल डिस्प्लेसमेंट भी चेंज हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन बहुत अच्छा तैयार हो गया आपका, what do you mean by the lateral displacement, find the expression for it. तो इस तरीके से आप ट्राई करो। देखिए अगर मैं टी को जीरो कर दूं, यहां से कॉन्सेप्ट देखिए, इफ टी जीरो, टी को जीरो कर दूंगा तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा, जीरो। इसका मतलब अगर ग्लास स्लैब हो ही ना तो फिर लेटरल डिस्प्लेसमेंट कहां होगा, फिर तो लाइट जहां से आ रही थी वैसे ही चली जाएगी, और जैसे जैसे थिकनेस इंक्रीज होगी वैसे वैसे लेटरल डिस्प्लेसमेंट भी चेंज हो जाएगा। देखेंगे एक और आर्टिकल कि नॉर्मल शिफ्ट क्या होती है या रियल एंड अपरेंट डेप्थ। जैसे मैंने शुरू में लेक्चर जब शुरू किया था तो वीडियो के शुरू में आपको बताया था कि जो पानी का टैंक है वो कम गहरा अपीयर होता है ड्यू टू Refraction, यानी कि पानी का जो लेवल है थोड़ा ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाता है, जिसे हम नॉर्मल शिफ्ट कहते हैं। ये जो शिफ्ट है वो तो लेटरल शिफ्ट है और ये जो शिफ्ट है उसको हम नॉर्मल शिफ्ट कहते हैं। यानी अब जो मैं बात कर रहा हूं वो है real and अपरियंट डेप्थ ये कह दीजिए, या फिर इसे आप नॉर्मल शिफ्ट भी कह सकते हैं। इन दोनों का एक्सप्रेशन हम यहां अब ए, निकालने वाले हैं, यानी कि क्या होती है रियल और अपरेंट डेप्थ, क्यों पानी का टैंक या ग्लास वगैरह आप पानी भर करके उसमें देखिएगा आपको वो थोड़ा ऊपर उठाई देख देता है, क्यों दिखता है, उसी की हम बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं। मान लो हमारे पास एक पानी का ये कोई टब है, this is the tub of the water, और आप देखेंगे कि ये इसकी गहराई है, एक्चुअल, एक्चुअल डेप्थ जो है इसकी ये है, और इसमें पानी भरा हुआ है। There is a liquid in this vessel. और यहां से देखिए कि ये कोई सिक्का है, कॉइन है, ये इसके बॉटम पर रखा हुआ है। तो ये जो डेप्थ देख रहे हो इसको मैं ओ कह देता हूं, और यहां से अगर ये लाइट रे सीधी जाती है तो यहां Refraction नहीं होता है। क्यों? क्योंकि लाइट रे नॉर्मल के साथ जीरो एंगल बना रही है, तो जीरो एंगल बनाती हुई वापस चली जाती है। लेकिन जरा देखिएगा कि अगर ये लाइट ऐसे आ रही है, आप देखिएगा यहाँ पे, क्योंकि पानी जो है, water is denser in comparison to the air, and so when the light ray enter from denser to rare medium it goes away from the normal, यानी कि ये लाइट रे बजाय ऐसे इससे थोड़ा दूर शिफ्ट हो जाएगी, लाइक दिस। और आप देख रहे हैं this is the angle of incidence and this is the angle of refraction. और यहां से देखने पर ये जो लाइट रे हमें यहां से यहां दिखाई देगा, यानी कि ये ऑब्जेक्ट है सीधी लाइट तो रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन होता है ना, सीधी रेखा में चलता है, तो ये चीज हमें यहां दिखाई देगी। This is the image I, ये इसे ये सिक्का जो है यहां दिखाई देगा। सिर्फ यही पॉइंट नहीं, ये पूरा का पूरा जो बॉटम है वो आपको यहां दिखाई देगा। यानी कि ये जो गहराई आप देख रहे हैं इस समय, ये जो यहां से लेकर ये, ये अपरियंट डेप्थ है, ये हमें लगता है, लगेगा पानी में Refraction की वजह से, जिसे हम अपरियंट डेप्थ कहते हैं। और रियल डेप्थ कितनी है? रियल डेप्थ तो ये है, this is the real depth. इसको मैं ए पॉइंट दे देता हूं, ए, इसको हम दे देते हैं बी, इसको कह देते हैं आई वगैरह। ये चीज आप नोट कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, फिर सुन लीजिए कि द वाटर टैंक और tub appear less depth than the actual depth due to the refraction. अब हम यहां पर laws of refraction लगाते हैं, मैथमेटिकली देखते हैं। ये जो चेंज आ गया, इतनी जो पोजीशन चेंज होगी, पहले यहां थी इतनी हो गई, ये change in position of an object और image due to refraction in perpendicular direction that is called normal shift, ये भी हम कहते हैं। यानी ये जो ओ आई है ये है नॉर्मल शिफ्ट। इसका एक्सप्रेशन हम लोग निकाल सकते हैं। चलिए पहले देख लेते हैं कि अकॉर्डिंग टू, क्योंकि ये सारा कुछ किसकी वजह से हो रहा है, Refraction की वजह से हो रहा है, इसलिए हमें laws of refraction यहां लगाएंगे। According to laws of refraction हम जानते हैं sine I by sine R it is equal to, ये जिस मीडियम में जा रहा है, किस में जा रहा है, एयर में, तो मैं यह क्या लिख दूंगा, Refractive index ऑफ एयर, जिसमें से जा रहा है, किसमें से जा रहा है, पानी में से, ऑफ वाटर। यहां पर अब हम साइन आई और साइन आर की वैल्यू इन ट्राइंगल से निकाल लेंगे। देखिए ये आई है और ये दो पैरेलल लाइन है, तो फिर ये भी आई है, और ये क्योंकि ये इसको इंटरसेक्ट कर रही थी, अल्टरनेट एंगल्स हो गए ना, और ये दोनों पैरेलल लाइन, तो ये भी आर होगा, ये एंगल भी आर होगा, ये तो इमेज हो गई यहां पर। यानी कि अब आप देखिए मैं साइन आई और साइन आर की वैल्यू निकाल करके इस इक्वेशन में रख देंगे, फिर देखिए क्या होता है। तो इन ट्राइंगल ओ ए बी, देखिए in triangle O A B what is the value of sine I, sine I is equal to perpendicular यानी कि A B divide by hypotenuse यानी ओ बी। और इन ट्राइंगल आई ए बी, इसमें देखिएगा, in triangle I A B what is the value of sine R, it is equal to perpendicular upon I B, ये हो गया। Now put this value of sine I and sine R in equation 1। तो हम इक्वेशन 1 क्या बन जाएगी हमारी, ये लिखेंगे आप कि साइन आई के स्थान पर आप लिख रहे हैं A B divided by O B, और साइन आर के स्थान पर आप क्या लिख रहे हैं, A B upon I B, and it is equal to the refractive index of air with respect to water. अब प्यारे बच्चों इसको हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं कि आई बी, ये देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई जब होगा तो ए बी से ए बी कैंसिल हो गया, ऊपर आई बी और नीचे हो जाएगा O B, and it is equal to refractive index of air with respect to water. यहां पर भी आप देख सकते हैं। अब प्यारे बच्चों यहां से देखिए कि अगर ये पॉइंट हम काफी इसके क्लोज ले लें तो आई की जो वैल्यू होगी और आर की जो वैल्यू होगी वो काफी कम हो जाएगी। यानी मैं ये कहना चाह रहा हूं कि if I and R are very small and it is very close to zero, ये जीरो के आसपास होगा, तो फिर हम इसको इस तरीके से लिखेंगे कि जैसे आई और आर कम होगा तो ये पॉइंट बहुत क्लोज होगा, तो ये जो ओ बी है ये ओ ए के बराबर हो जाएगा।
और ये जो आई बी है ये आई ए के बराबर हो जाएगा, ऐसा ही तो होगा। अगर ऐसा है तो फिर यही होगा कि I B is nearly equal to I B is nearly equal to I A and O B, ये जो ओ बी आप देख रहे हैं it will be nearly equal to O A, O, O A के बराबर। फिर ये इक्वेशन हमारी क्या बन जाएगी, इस इक्वेशन को अब आप लिखेंगे कैसे, ये दे आई बी बटा आई के स्थान पर हम क्या लिख देंगे, I A, I A divided by O B. O B कितना है, ओ बी, देखो ये ओ बी है और ये किसके बराबर हो गया है, ओ ए के। तो यहां पर हम ओ ए लिखेंगे and it is equal to the refractive index of air with respect to the water. अब आप देखिए कि अगर एयर का विद Refractive index वाटर के विद रिस्पेक्ट जब हम करेंगे तो वो हमेशा, क्योंकि रेयर मीडियम का है विद रिस्पेक्ट टू डेंसर, तो उसकी वैल्यू हमेशा प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी से भी अगर हम देखेंगे तो वो एक से कम आएगी। मैं यही कहना चाह रहा हूं कि refractive index of air with respect to water is less than 1, और ऐसा अगर आप करेंगे तो I A by O A it is less than 1, और आप यही कहेंगे कि I A is less than O A. ये देखिए, और आप देख रहे हैं अब यहां पर कि जो आई ए है ये हमारी अपरियंट डेप्थ है, ये जो बॉटम है यहां दिखाई दे रहा है Refraction की वजह से, तो आई ए क्या होगी यहां पर, इसकी अपरियंट डेप्थ हो गई है। आई ए क्या है, अपरियंट डेप्थ है, और ओ ए क्या है यहां पर, ओ ए क्या है, ये इसकी Real depth है। तो ये कम है ये ज्यादा है, यानी आप यही कहेंगे कि apparent depth, depth is less than the real depth. और ये किस वजह से हो रहा है ये आप समझ ही गए हैं, it is due to the phenomena of refraction of light की वजह से हो रहा है। और ये अगर आपने निकालना हो कि भाई ओ आई कितना है, तो इसको हम कैसे निकालेंगे, इस पूरी डेप्थ में से जो कि गहराई जो भी है टी, उसमें से ये वाला पोर्शन आप घटा दें तो वो हो जाएगी हमारे नॉर्मल शिफ्ट, यानी change in position of any bottom etcetera of the water tank due to refraction in perpendicular direction is called normal shift. तो ये थी प्यारे बच्चों, आपने देखा कि किस तरह से यही चीज कई और छोटे-छोटे क्वेश्चंस आपसे रीजन पूछ सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है। आपसे पूछेंगे कि जब हम एक रोड या कोई पेन, ये एक्सपेरिमेंट आप एक्टिविटी है एक तरह से आप लोग कर सकते हैं। एक ग्लास लीजिए और उसमें एक पानी के अंदर जो है अपना पेन रखिए, आप देखेंगे कि वो पेन बेंड हो रहा है, बेंड होता प्रतीत हो रहा है, मुड़ा हुआ प्रतीत हो रहा है, वो भी Refraction की वजह से। यानी कि जो अब मैं बात करने जा रहा हूँ वो Refraction के जो दूसरे एप्लीकेशंस हैं जिन पर जो हम डेली लाइफ में देखते हैं, कर सकते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऐसा क्यों होता है। अभी मैं जो बात कर रहा था कि भाई बेंडिंग ऑफ, बेंडिंग ऑफ रोड और पेन इमर्स्ड इन वाटर और लिक्विड। जैसे आप इसको इस तरीके से अगर Refraction का इफेक्ट देखना चाहते हैं तो आप इसको इस तरह से कर सकते हैं। जैसे सपोज कीजिए हमारे पास कोई टब है और इस टब में पानी भरा हुआ है ऐसे, और इसमें आपने एक पेन या एक कोई रोड जो है वो रख दी है और वो ये है, दिस इज द, ये कोई रोड है और ये पानी में रखी हुई है। लेकिन देखिए कोई बन, कोई व्यक्ति, कोई स्टूडेंट इसको यहाँ से देख रहा है, ये वाला, तो ये वाला जो हिस्सा है इसका, ये देखिए Refraction की वजह से, क्योंकि यहाँ पर इसको हम देखेंगे तो ये लाइट ऐसे गई और light ray suffer refraction here from water to air, क्योंकि ये डेंसर से रेयर में जा रही है, it will bends towards away from the normal, ये नॉर्मल से थोड़ा दूर हटेगी। तो ये पॉइंट हमारी कहाँ नजर आएगा, ये पॉइंट चला जाएगा इधर, यानी कि देखने वाले को ये देखिए ये वाला, ये वाला जो पॉइंट है ये यहाँ दिखाई देगा, कहाँ, इतनी हाइट पर ये यहाँ दिखाई दे रहा है, यानी कि इस पेन का या इस रोड का ये वाला हिस्सा यहाँ दिखाई दे रहा है ड्यू टू Refraction. यानी कि आप इसको इस तरह से देख सकते हैं, ऐसा लगेगा कि ये जो रोड है वो यहाँ से बेंड हो रही है, ये पोर्शन नहीं दिखाई देगा, ये रोड ऐसे दिखाई, किसकी वजह से, Refraction की वजह से हमें ऐसा दिखाई, यहाँ से तो हम लोग देख रहे हैं इसको। तो प्यारे बच्चों आपने देखा कि ए रोड और pen immersed in a water और liquid appears bended due to refraction of the light. एक और ऐसा ही फिनोमिना आप देख सकते हैं, आपने स्टार्स को देखा होगा, स्टार्स हमेशा ट्विंकल यानी टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। ऐसा क्यों होता है? Why the star twinkle, twinkling of star, उनको हम देख लेते हैं।
प्यारे बच्चों, star twinkles due to the refraction, वो भी refraction की वजह से होता है। कैसे, देखिए मैं आपको बताता हूं। जैसे सपोज कीजिए ये सरफेस ऑफ द अर्थ है और यहां से इसमें एयर है। एयर सबसे ज़्यादा पृथ्वी अर्थ के सरफेस के क्लोज होती है। जैसे जैसे हम हाइट्स पर जाते हैं एयर जो है वो रेयर होता चला जाता है। ये देखिए रेयर हो, जितना हम ऊपर जाते हैं लाइट लेस रेयर होती जा रही है, डेंसर होती जा रही है। As one move away in about, when one move in upward direction the air becomes rare and rare. अब देखिए सपोज कीजिए ये स्टार है, ये कोई स्टार है। इस स्टार से जब लाइट आती है तो इट सफर refraction, और कोई it suffer refraction like this. अब क्योंकि ऊपर रेयर मीडियम नीचे डेंसर मीडियम है तो क्या होगा, it bends towards the normal. या फिर से refraction जैसे जैसे नीचे जा रही है rare to denser medium enter करती है, the refraction takes place like this. और यहां जो भी व्यक्ति खड़ा है वो व्यक्ति इस स्टार को देख रहा है, जैसे हम लोग देख रहे हैं स्टार्स को, तो ये स्टार हमें कहां नजर आ रहा है, ये देखिए ये स्टार हमें यहां दिखाई दे रहा है। ये ये इसकी अप्रिएंट पोजीशन है, ये इसकी रियल पोजीशन है और ये अप्रिएंट पोजीशन है। तो ये हमें अलग दिखाई दे रहा है उसकी रियल पोजीशन। अब दूसरी बात ये हो रही है यहां पर कि क्योंकि एटमॉस्फेरिक जो कंडीशंस हैं वो कंटिन्यूसली चेंज होती रहती हैं, टेम्परेचर वगैरह यहाँ का दबा, तो नतीजा क्या होता है कि जो refraction है, क्योंकि मीडियम लगातार बदल रहा है, तो ये जो अप्रिएंट पोजीशन है ये भी बदलती रहती है। तो अप्रिएंट पोजीशन कंटिन्यूसली चेंज होती है, कभी इधर कभी उधर, तो हमें जैसे टिमटिमाते ट्विंकलिंग करते हुए स्टार्स दिखाई देते हैं, यानी कि star twinkles due to the refractions of the light. आप यही कह सकते हैं कि the light from the star suffer refraction a number of times from rare to denser medium and bends towards the normal. Due to this refraction, the apparent position will be different than the real position, and so the conditions of the atmosphere also continuously changes, due to which the apparent position also continuously changes and star appears twinkle, twinkling of star इसे ही कहते हैं। तो ये भी प्यारे बच्चों आपने देखा कि ये भी refraction की ही वजह से हो रहा है। अच्छा, एक चीज और आपसे पूछ सकते हैं कि जो हवाई जहाज है, एरोप्लेन है, अगर हम उसे देखते हैं तो हमें थोड़ी वो ज़्यादा ऊंचाई पर दिखाई देती है, जबकि वो इतनी होती नहीं है, उसकी जो रियल हाइट है वो कम रहती है, वो दिखती हमें वो ज़्यादा है, वो भी ड्यू टू Refraction की ही वजह से होता है। उसको अर्थ सरफेस से हम ऊपर जाते हैं, एयर रेयर होती चली जाती है। और ये है हवाई जहाज, ये हवाई जहाज की पोजीशन है। नतीजा क्या होगा कि light ray from the air suffer refraction from rare to denser medium. और जब हम यहां से इसको देखते हैं तो ये हवाई जहाज की पोजीशन नजर आती है। ये देखिए, this is the apparent position. यहां से देखने पर ये हमें यहां दिखाई, ये इसकी अप्रिएंट पोजीशन है, जबकि ये इसकी रियल पोजीशन है। यानी कि aeroplane appear at much higher than the real height due to refraction. ऐसा उसको भी होता है कि जैसे सपोज कीजिए एक फिशरमैन खड़ा हुआ है और फिश पानी से उसको देख रही है, तो फिशरमैन की जो हाइट है वो उसको ज़्यादा नज़र आती है, वो भी Refraction की वजह से होती है। एक और इम्पोर्टेंट एग्जांपल मैं यहाँ एक्सप्लेन कर देता हूँ, और वो है कि सनसेट और सनराइज के ऊपर भी क्या Refraction का कोई इफेक्ट होता है? क्या लेंथ ऑफ द डे पर is any effect on length of the day of the refraction? चलिए देखते हैं। या सनसेट एंड सनराइज, तो चलिए देखते हैं बेटे। आप जानते हैं कि दिस इज द अर्थ। अब देखिए ये होरिजन लाइन है, होरिजन लाइन क्षितिज रेखा जिसको हम कहते हैं, और हम सभी जानते हैं अर्थ के चारों तरफ एटमॉस्फेयर है, वायुमंडल। जैसे जैसे as one move above the surface of the earth the air becomes rare and rare. Air जो है वो रेयर होती चली जाती है हाइट पर जब हम जाते हैं। अब देखिए कि यहां जो व्यक्ति है उसके लिए सन जो है, दिन कब निकलेगा? जब ये सन की पोजीशन इससे ऊपर आ जाएगी, तब यहां जो व्यक्ति इसको ऑब्जर्व कर रहा है उसके लिए सनराइज होगा। जब उसको सन दिखाई देगा तो ही सनराइज माना जाएगा। लेकिन देखिए क्या हो रहा है कि यहां से लाइट जा रही है, ऊपर रेयर मीडियम है, नीचे डेंसर मीडियम है, तो क्या होगा? Refraction हो रहा है। और इस व्यक्ति को ये सन यहां दिखाई दे रहा है, जबकि अभी इसकी एक्चुअल पोजीशन ये है, लेकिन ये इसकी अप्रिएंट पोजीशन है, और ये इसे दो मिनट पहले ही दिखाई देने लग गया due to refraction from rare to denser medium. और ऐसा ही सनसेट के टाइम पर भी होता है। जब सन यहाँ चला जाता है तब तक हमें दिखाई देता रहता है, जबकि दिखना बंद हो जाना चाहिए जैसे ही इस ओरिजिनल लाइन से नीचे जाता है। तो दो मिनट बाद तक कंटिन्यूसली हम सन को अपीयर करते हैं। तो दो मिनट पहले दिखाई दे जाता है और दो मिनट बाद तक सन दिखाई दे रहा है due to refraction. In this way length of the day increases by four minutes. आप कह सकते हैं कि the sun starts to appear two minutes before the actual sunrise due to the refraction from rare to denser medium, and it appears continuously after the actual sunset 2 minutes. In this way length of the day increases by 4 minutes. तो प्यारे बच्चों, आपने देखा कि refraction का हमारी डेली लाइफ पर, डेली लाइफ में जो फिनोमिना हम लोग देखते हैं उनको हम एक्सप्लेन कर पाएंगे क्यों हो रहा है। और पूरा लेक्चर आपने देखा, सुना है, समझा है। कोई भी डाउट्स हैं तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर डाल दीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए दूसरे स्टूडेंट्स के लिए, और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के बारे में जो जल्दी ही हम नेक्स्ट वीडियो को अपलोड करेंगे आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप उस वीडियो को देखने से ना चूकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए आर्टिकल के साथ, और बहुत महत्वपूर्ण आर्टिकल रहेगा वो हमारा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तब तक के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you very much.